स्वागत है आपका SbG Channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि BA, Bcom, BSc या आपने अंडर ग्रेजुएट के किसी भी कोर्स में एडमिशन लिया हो तो दोस्तों इसके जो सेकंड ईयर के 3rd year के एडमिशन होते हैं उस Admission Process को हम इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे। तो वीडियो को शेयर कर देना है सभी के साथ में। अगर आप सेकंड ईयर में और 3rd year में हैं दोस्तों इस साल, तो आप इस वीडियो को पूरा देख लेना है, तभी आपको अच्छे से समझ में आ पाएगा। अन्यथा आप बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आप मिस कर दोगे, फिर आपको एडमिशन में काफ़ी परेशानियां हो सकती हैं। अब मैं आपको पूरी प्रोसेस बताता हूं सेकंड ईयर और 3rd year में एडमिशन लेने का। तो दोस्तों आपको पता होगा कि फर्स्ट ईयर से सेकंड ईयर और सेकंड ईयर से 3rd year में आने के लिए यहाँ पर 2021-22 में आपको पता है कि जो ओपन बुक सिस्टम से परीक्षाएं करवाई गई थी फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर। जब फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में ओपन बुक से परीक्षाएं करवाई गई थी तो फिर सेकंड ईयर और 3rd year में एडमिशन लेने के लिए हमें एक जनरल प्रमोशन फीस अप्लाई करनी थी सबसे पहले। जी हाँ दोस्तों, हमें एक प्रमोशन फीस अप्लाई करनी थी। आपको पता होगा 530 रुपये आपने प्रमोशन फीस अप्लाई की होगी। आपको पता है ई प्रवेश के माध्यम से सेकंड ईयर 3rd year में एडमिशन लेने का सबसे फर्स्ट नंबर का जो प्रोसेस है, सबसे पहले आपको एक जनरल प्रमोशन फीस अप्लाई करनी होती है ई प्रवेश वेबसाइट के माध्यम से, जिसकी फीस रहती है 530 रुपये। ठीक है, आपने 530 रुपये का पेमेंट कर दिया होगा। अब जब दोस्तों आपको 530 रुपये का पेमेंट कर दिया तो इसका मतलब ये है कि आपकी जो फीस है, आपकी जो टोटल फीस है दोस्तों, जो टोटल फीस है उसमें से आपने फर्स्ट इंस्टॉलमेंट सबमिट कर दिया है, यानी कि 530 रुपये सबमिट करना, यानी कि हमारी जो सेकंड ईयर या 3rd ईयर की जो टोटल फीस है उसका फर्स्ट इंस्टॉलमेंट सबमिट कर देना। अब जो सेकंड इंस्टॉलमेंट कब सबमिट होता है वो भी स्टार्ट हो चुका है सेकंड इंस्टॉलमेंट सबमिट होना। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं, फर्स्ट स्टेप हमने क्या किया, हमने प्रमोशन फीस अप्लाई की 530 रुपये। ठीक है, हमारी मान के चलिए टोटल फीस 2000 है किसी भी College की फीस, हमारे किसी College की फीस है सेकंड ईयर या 3rd year की 2000 रुपये फीस है, जिसमें से ई प्रवेश वेबसाइट के माध्यम से हमने 530 रुपये को सबमिट कर दिया। ठीक है, 30 रुपये पोर्टल चार्ज होता है तो 500 रुपये हम इनको मान के चलते हैं। ठीक है, अब 500 रुपये हमने सबमिट कर दिया, यानी कि सेकंड ईयर और 3rd year admission का हमने फर्स्ट स्टेप कंप्लीट कर लिया। अब इसके बाद में जो सेकंड स्टेप क्या होता है हमारा, वो सेकंड इंस्टॉलमेंट सबमिट करना, यानी कि द्वितीय किस्त सबमिट करना। हमारे किसी College की 2000 रुपये टोटल फीस थी, इसमें से हमने 500 रुपये सबमिट कर दिए, बाकी के बचा 1500 रुपये। ठीक है, अब हमें 1500 रुपये सबमिट करना है। तो जो एडमिशन का दूसरा स्टेप क्या होता है, बाकी की जो फीस है 1500 प्लस डॉक्यूमेंट सबमिट करना। जी हाँ दोस्तों, डॉक्यूमेंट सबमिट करना। हमने फर्स्ट इंस्टॉलमेंट सबमिट कर दिया, सेकंड इंस्टॉलमेंट जब हम सबमिट करेंगे यानी कि एडमिशन का सेकंड स्टेप कंप्लीट करेंगे तो उसमें हमें 1500 रुपये यानी कि जो सेकंड इंस्टॉलमेंट फीस है हमारे College की और हमारे समस्त डॉक्यूमेंट, जैसे अगर आप सेकंड ईयर में तो फर्स्ट ईयर की मार्कशीट, टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की marksheet, domicile certificate, caste certificate, इनकी फोटो कॉपी, साथ ही आपके आधार कार्ड और दो दो फोटो या आपको अपने College में सबमिट करना होता है डॉक्यूमेंट के साथ में। ठीक है, आप चाहे 3rd year में हो चाहे सेकंड ईयर में हो, तो ये तो दो हो गए दो स्टेप। ठीक है, हमने फर्स्ट स्टेप कंप्लीट कर लिया, सेकंड स्टेप भी हमने कंप्लीट कर लिया। देखिए अब मैं आपको ये बता दूं ई प्रवेश के माध्यम से हमने फर्स्ट इंस्टॉलमेंट कैसे सबमिट करना है, जिससे क्या है आपको इसके बारे में जानकारी मिल जाएगी। देखिए दोस्तों फर्स्ट इंस्टॉलमेंट सबमिट करने का यानी कि जो पाँच सौ तीस रुपये हमने फर्स्ट स्टेप कंप्लीट करने के लिए इस वेबसाइट पर आना होता है। यहाँ पर ई प्रवेश स्टूडेंट प्रमोशन के नाम से एक लिंक दिखाई देता है, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। इस लिंक पर हमें क्लिक करना होता है। इसके बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं अगर आपने अभी तक एडमिशन नहीं ले पाए है सेकेंड ईयर और 3rd ईयर में, अभी तक आपने फर्स्ट स्टेप कंप्लीट नहीं किया यानी कि पाँच सौ तीस रुपये की फीस सबमिट नहीं की है, तो यहाँ पर आप कर सकते हैं। पंद्रह फरवरी यहाँ पर इसकी लास्ट डेट रखी गई है, ठीक है। इसके माध्यम से आप सबमिट कर पाएंगे। मैंने इसके बारे में कंप्लीट वीडियो बना रखा है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस वीडियो को देखने के बाद में आप पाँच सौ तीस रुपये का जो पेमेंट है कैसे करना है वो आप अच्छे से सीख सकते हैं। अब दोस्तों हमने यहाँ पर दो स्टेप कंप्लीट कर लिए हैं। एक तो पाँच सौ तीस रुपये का यहाँ पर फर्स्ट इंस्टॉलमेंट सबमिट कर लिया। इसके बाद सेकंड स्टेप में, सेकंड इंस्टॉलमेंट में हमने सेक, जो कि सेकंड स्टेप में सेकंड इंस्टॉलमेंट प्लस डॉक्यूमेंट ये जो कि सबमिट कर दी हैं अपने College में। तो ये दो प्रोसेस कंप्लीट हो गई। अब ये दो प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद में दोस्तों हमें अब क्या करना है, हमें क्या करना है तो थर्ड स्टेप में हमें क्या करना है, हमें अब अपना एग्जाम फॉर्म फिल करना है, ठीक है। थर्ड स्टेप में क्या करना है, एग्जाम फॉर्म फिल करना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर इतना काम करने के बाद में दोस्तों आपका जो एडमिशन है ना वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। Admission Process का मैंने बताया, तो यहाँ तक आपका क्या हो जाएगा, एडमिशन कंप्लीट हो जाएगा। जब पाँच सौ तीस रुपये सेकंड इंस्टॉलमेंट और आप डॉक्यूमेंट सबमिट कर दोगे तो यहाँ पर आपका जो एडमिशन का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर आपको कोई भी काम करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अब थर्ड स्टेप में हमें क्या करना होता है, हमें अपना एग्जाम फॉर्म फिल करना होता है। अब दोस्तों सेकेंड ईयर के और 3rd ईयर के यहाँ पर एग्जाम फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो चुके हैं। सभी यूनिवर्सिटी के द्वारा अलग-अलग तारीख निकाल दी गई हैं। लगभग चार पांच यूनिवर्सिटी हैं जिन्होंने अपने सेकंड ईयर और 3rd ईयर के परीक्षा फॉर्म अप्लाई कराना स्टार्ट कर दिए हैं। और ज़्यादातर इसकी लास्ट डेट जो कि फरवरी का महीना पूरा चलेगा और लगभग दस मार्च तक एक धीरे-धीरे करके आगे बढ़ाते जाएंगे अपनी परीक्षा फॉर्म भरने की तारीखों को। तो यहाँ पर एग्जाम फॉर्म फिल करना है। एग्जाम फॉर्म जब आप फिल कर लेते हैं, जय मैं सभी यूनिवर्सिटी की वीडियो बनाता रहता हूं और अपने यूट्यूब चैनल पर भी अपलोड कर दी हैं। आप जिस यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट आप कमेंट करें, जिससे आपके यूनिवर्सिटी के हिसाब से भी मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा कि सेकंड ईयर के और 3rd ईयर के जो एग्जाम फॉर्म होते हैं वो कैसे फिल करना है, ठीक है। तो हमने एग्जाम फॉर्म फिल कर लिया। अब जब हम अपना एग्जाम फॉर्म फिल कर लेते हैं तो इसके बाद में क्या होता है, एग्जाम फॉर्म की जो रिसिप्ट मिलती है हमें, एग्जाम फॉर्म की जो रिसिप्ट मिलती है और इसके साथ में हमारे जितने भी सभी डॉक्यूमेंट होते हैं वो सभी डॉक्यूमेंट हमें अपने College में सबमिट करने होते हैं। जी हाँ दोस्तों, एग्जाम फॉर्म फिल करने के बाद में भी हमें एक बार फिर से अपने डॉक्यूमेंट है जो कि College में सबमिट करने होते हैं। अब जब हम अपने डॉक्यूमेंट्स हैं वो College में सबमिट कर देंगे तो इसके बाद में दोस्तों क्या करना होगा, अब हमें इसके बाद में मैं आपको बता देना चाहता हूँ, हमें हमारे अब एडमिट कार्ड का वेट करना है। काय का वेट करना है दोस्तों, हमें अब अपने एडमिट कार्ड का वेट करना है। जैसे ही हमारा एडमिट कार्ड आ जाएगा, इसके बाद में क्या करना है, हमें हमें अपना एग्जाम सेंटर में जाना है और हमें अपना एग्जाम देना है। इस बार आपको पता है कि Offline परीक्षाएं करवाई जा रही हैं, तो हमको एग्जाम सेंटर पर बैठकर ही परीक्षाएँ देनी होंगी। तो ये पूरी सेकेंड ईयर और 3rd ईयर में एडमिशन लेने की प्रोसेस, ठीक है। ये जो मैंने प्रोसेस बताई है दोस्तों वो रेगुलर स्टूडेंट की बताई है। चलिए हम थोड़ी सी अब प्राइवेट स्टूडेंट की भी प्रोसेस देख लेते हैं एडमिशन की कैसे होती है। देखिए अब हम प्राइवेट का अगर बात करें, अभी तक हमने रेगुलर के बारे में जाना, अब हम प्राइवेट के बारे में बात करेंगे। दोस्तों प्राइवेट में एडमिशन लेने का खाली एक ही स्टेप है। आपने 1st ईयर में एडमिशन लिया होगा या आपने 1st ईयर के एग्जाम दे दिए होंगे, रिजल्ट भी आ गया होगा। अब आपको दोस्तों सेकेंड ईयर में और 3rd ईयर में क्या करना है दोस्तों, प्राइवेट में सेकेंड ईयर और 3rd ईयर में आपको क्या करना है दोस्तों, केवल और केवल यहाँ पर एग्जाम फॉर्म फिल करना है। क्या फिल करना है दोस्तों, एग्जाम फॉर्म फिल करना है। आपको अपना परीक्षा फॉर्म फिल करना है। केवल और केवल एक ही काम करना है, आपको अपना परीक्षा फॉर्म फिल करना है। प्राइवेट के स्टूडेंट को, उनको ना तो 530 रुपये की फीस सबमिट करनी है, ना और कोई भी झंझट करना है, कोई भी झंझट का काम नहीं है। केवल सेकेंड ईयर और 3rd ईयर के स्टूडेंट को अपना परीक्षा फॉर्म फिल करना है और कोई भी काम करने की आवश्यकता नहीं है। जब रेगुलर के फॉर्म भरे जाएंगे उसी टाइम आपके साथ साथ प्राइवेट के भी परीक्षा फॉर्म भरे जाते हैं। इसके बाद में जब रेगुलर की परीक्षाएं होती हैं तभी आपकी प्राइवेट की भी परीक्षाएं होंगी। यानी कि जो काम रेगुलर के साथ होगा वही प्राइवेट के साथ होगा, लेकिन बस प्राइवेट को क्या है, यहाँ पर एडमिशन लेने की आवश्यकता नहीं होती है। इनके केवल डायरेक्ट एग्जाम फॉर्म फिल किए जाते हैं, परीक्षा फॉर्म फिल किए जाते हैं डायरेक्ट, और कोई भी काम करने की इनको आवश्यकता नहीं पड़ती है। ओके, तो उम्मीद कर रहा हूँ पूरी इन्फॉर्मेशन रेगुलर के और प्राइवेट के स्टूडेंट को अच्छे से समझ में आ गई है कि सेकंड ईयर में और 3rd ईयर में एडमिशन कैसे लेना है। ओके, अगर आपको अच्छी लगी है वीडियो तो वीडियो को शेयर कर देना है सभी के साथ। कोई भी डाउट हो कमेंट करें, इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया फॉलो कर लेना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।